मन के हारे हार है और मन के जीते जीत। याद रखें, अगर आप मन से नहीं हारते तो कभी आप शरीर से और मैदान में हार कर भी हारते नहीं हैं। और मन से ना हारे उसके लिए क्या होना चाहिए? मानसिक सिस्टम मजबूत होना चाहिए, उसके लिए एक मोटिवेशन होना चाहिए। मोटिवेशन के लिए एक मोटिवेशनल गुरु नहीं, जिंदगी में की गई भूलों से सीख कर मोटिवेट होना चाहिए। साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस परम ज्ञान के बाद आपकी क्लास नंबर पचास एक इक्यावन नंबर में। एक वीडियो एक टॉपिक वाली सीरीज है ये, जिसमें आप पढ़ रहे हैं त्रिकोणमिति। त्रिकोणमिति की इसके पहले बहुत सारे अनगिनत वीडियो मैं आपको दे चुका हूँ, लगभग आठ नौ वीडियो। इसमें इक्यावन नंबर वीडियो है। पिछली क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था टेन एक सौ अस्सी, सॉरी एक सौ अस्सी प्लस थीटा वाली त्रिकोण मतलब सर्वसमिका पढ़ाया था। याद रखना, पिछला वीडियो क्या था, एक सौ अस्सी प्लस थीटा वाला। आज है दो सौ सत्तर प्लस थीटा, ठीक है। तो मैं आज बात करूंगा कि जो बड़े बड़े नंबर्स होते हैं उनको कैसे, उनका मान कैसे फाइंड करते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने आपको कहा कि टेन तीस का मान बताओ, आपने बता दिया एक बटा दो होता है। मैंने आपको सॉरी टेन तीस का मान ना एक बटा रूट तीन, साइन तीस का बोला एक बटा दो होता है। अगर मैंने बोला आपको साइन नब्बे का मान बताओ वन होता है। लेकिन अगर मैंने पूछा कि साइन तीन सौ तीन, तीन सौ तीस अंश का मान क्या होगा, साइन तीस तो तीन सौ तीस, कॉट दो सौ अस्सी, तो ऐसी कंडीशन में नब्बे तक ही हम सीखे हैं, फिर आगे हो जाता गड़बड़। उन गड़बड़ को सुधारने के लिए बड़े बड़े आइडेंटिटी, आइडेंटिटी बोलते हैं इनको, सर्वसमिका, इनके माध्यम से उनको निकाला जाता है। ये चतुर्थांश होता है, मैं पहले आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। आपको पता है कि सीधा सीधा लाइन है ऐसे, ये क्या बनाती है, ये ये जहां वाइट वाइट जा रही है नब्बे बनाती है, बनाती नब्बे, ठीक है, और यहां तक नब्बे बनाती है। अगर ये सीधा यहां तक आ जाए तो एक सौ अस्सी बनाती है, यानी ये सीधा सीधा लाइन अब क्या बना रही भाई साहब, ये एक सौ अस्सी बनाती है, बनाती है। लेकिन, लेकिन क्या अगर ये लाइन यहां तक आई एक बार और घूम जाए तो कितना बनाती है, नौ दूना अठारह, नौ त्रिक सत्ताईस, दो सौ सत्तर बनाती है। यानी ये की पूरी पूरी लाइन ये क्या है, दो सौ सत्तर वाली है, जहां मैं खींच रहा हूं, नहीं यहां से नहीं, ए रुक रे दादा, ये ये यहां से यहाँ क्या है दो सौ सत्तर, समझ रहे हो, जहां से मैं शुरू कर रहा हूं यहां से लेकर यहां तक क्या है दो सौ सत्तर। ऐसे समझो कि मैं ऐसे खड़ा हूं तो मतलब आपके सामने जस्ट सीधा खड़ा हूं, मतलब नब्बे के एंगल पे खड़ा हूं, ठीक है कि नहीं। ऐसे सॉरी नब्बे नहीं मतलब जीरो पे खड़ा हूं, पहले स्टार्टिंग मैंने कोई चेंजिंग नहीं किया तो जीरो पे खड़ा हूं। मैंने ऐसे घुमा एक बार तो क्या हो गया, नब्बे हो गया, दोबारा घूम गया एक सौ अस्सी हो गया, और तिबारा घूम गया तो क्या हो गया दो सौ सत्तर, और चार बार घूम गया तो तीन सौ साठ। आप कहोगे कि हम थ्री सिक्सटी घूम चुके हैं क्योंकि जहां थे वहीं फिर आ चुके हैं, समझ रहे हो ना। ऐसे जिंदगी में बहुत बार होता है, हम बहुत सारी मेहनत करते हैं, बहुत कोशिश करते हैं, लास्ट में थ्री सिक्सटी घूम जाते हैं, यानी जहां शुरू किए होते हैं फिर आ जाते हैं। फिर कहते हैं यार सब तो गड़बड़ हो गया, कोई बात नहीं, एक बार आपने चक्कर लगाया चारों तरफ देख तो लियो ना, फिर दोबारा जाओगे आसान होगा। और देखो यहाँ पे तो दो सौ सत्तर प्लस थीटा क्या होगा, किस चतुर्थांश में होगा, चौथे चतुर्थांश में होगा, चौथे में, फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा। फोर्थ क्वाड्रेंट की कहानी ये होती भाई साहब कि इसमें कॉस और कॉस का अपोजिट।
पॉजिटिव होता है, बाकी सब क्या होते हैं? निगेटिव होते हैं। ठीक है? इसमें साइन साइन का उल्टा कॉसेक, इसमें टेन और कॉट, इसमें कॉस एंड सेक। ठीक है? आइए बात करते हैं इन फार्मूले की, इनका यूज़ क्या है वो मैं बताऊँगा आपको आगे साइड में। देखो एक मिनट, ये जैसे कॉसेक तीन सौ अंश का मान, कॉसेक तीन सौ अंश का मान क्या कर सकता हूँ इसको मैं, इसको मैं लिख सकता हूँ बच्चा कॉसेक दो सौ सत्तर प्लस तीस। ठीक है, याद रखना कॉसेक और नब्बे में राशि परिवर्तन होता है और कॉसेक जो थीटा है वो बदलता है किसमें, सेक में बदलता है। सेक और थीटा की जगह पे तीस, तो सेक तीस का मान क्या होगा, कॉसेक तीस तीन सौ अंश का मान होगा। सवाल ये है कि ये पॉजिटिव होगा कि निगेटिव होगा? भैया ये चौथे चतुर्थांश में जा रहा था, चौथे में ओनली कॉस और कॉस का अपोजिट पॉजिटिव है, तो कॉसेक पॉजिटिव नहीं है, सो इसका मान क्या आएगा, माइनस में आएगा। और अब सवाल ये आता है कि कॉस सॉरी सेक तीस का मान क्या होता है? सेक देखो किसका उल्टा है पहले बताओ, साइन का उल्टा कॉसेक होता है, साइन का कॉट होता है, सेक किसका है, कॉस का है, कॉस का अपोजिट सेक है, तो कॉस तीस का मान क्या होता है, जो साइन साठ के होता है। देखो दिमाग ऐसे घुमाना पड़ता है, ऐसे चकराना पड़ता है, यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ। साइन का उल्टा कॉसेक है, टेन का उल्टा कॉट है, तो बच कौन रहा है, कॉस और सेक। कॉस और सेक ये क्या एक दूसरे के अपोजिट है। अब हमें सेक का मान नहीं पता लेकिन कॉस का पता है, कॉस का जो है मान उसी का उल्टा सेक का होता है, तो कॉस तीस का मान वही होता है, हमें कॉस तीस का पहले निकालना है जो साइन साठ का होता है, यानी रूट तीन बटा दो। रूट तीन बटा दो को पलट दो, रूट तीन बटा दो को दो बटा रूट तीन, यही आंसर है और ये माइनस में रहेगा। अंडरस्टैंड भैया, सभी को आ रहा है स्टैंड कि नहीं आ रहा है? माइनस में दो बटा रूट तीन, यानी ये किसका मान था, माइनस दो बटा रूट तीन, कॉसेक तीन सौ अंश का मान था। समझ में आया? यही इस सर्वसमिका का यूज़ है, यही इसका प्रयोग है। जैसे टेन तीन सौ पंद्रह अंश का मान, समझना ये त्रिकोणमिति एडवांस मैथ में आती है भैया, ये बहुत हलवा नहीं है, मजेदार चीज नहीं है, यहाँ कॉमेडी नहीं चल रही। बहुत ज्यादा बेसिक पढ़ाता हूँ तो तुम रोते रहते हो, है जीरो लेवल पढ़ा रहे, रोज वही जोड़ घटाना, रोज वही। ये भी बेसिक का ही भाग है, लेकिन जो लोग अब तक भ्रम में थे मुझे तो जोड़ घटाना गुणा भाग आ गया, एलसीएम एचसीएफ आ गया, भिन्न आ गया, दशमलव आ गया, हम तो बेसिक सीख गए। अच्छा तुम बेसिक कहाँ सीख गए? बेसिक में तो जिंदगी बीत जाती है, बेसिक सीखे कहाँ तुम? देखो अभी ये बेसिक ही है, इसको टेन दो सौ सत्तर प्लस किसमें चेंज करेंगे, फोर्टी फाइव। दो सौ सत्तर में फोर्टी फाइव जोड़ो, देखो तीन सौ पंद्रह होगा। अब टेन चूंकि दो सौ सत्तर में है, बदलेगा, बदलता है तो कॉट में जाता है, थीटा थीटा की जगह पे फोर्टी फाइव है। अब भाई साहब ये चौथे चतुर्थांश में होगा, चौथे में ओनली कॉस और उसका अपोजिट पॉजिटिव होता है, तो टेन तो पॉजिटिव होता नहीं, तो मान जो आएगा माइनस में आएगा। कॉट पैंतालीस का मान वही होता है जो टेन पैंतालीस का होता है, उसका उल्टा होता है।
टेन पैंतालीस का मान वन होता है, इसका उल्टा करने पर भी वन ही रहता है, इसका भी उल्टा पुल्टा करोगे, कितना बार भी उल्टा करो वन ही रहेगा तो माइनस का मान आएगा। सो you can say कि टेन तीन सौ पंद्रह अंश का मान माइनस वन होता है। बात समझ में आई? आप कहोगे ये फार्मूला वार्मूला आता कैसे है जो टेन वन लिख दे रहे हो? लोग यही सोच रहे होंगे ना, भाग रहे होंगे ना, कुछ लोग भाग गए होंगे। अरे जिनको जाना है जाने दो, जिनको जल्दी थी वो चले गए। अब हम पढ़ेंगे कॉन्सेप्ट। ये था 180 वाला पिछली क्लास का, 40 नहीं फिफ्टी क्लास का था। चल भैया आ जाओ, एक एक पकड़ो। साइन 270 प्लस थीटा, देखो 90 और 270 में राशि परिवर्तन होता है, बार बार बता रहा हूँ, बाकी नहीं होता है। तो ये क्या हो जाएगा, राशि परिवर्तन होके कॉस हो जाएगा थीटा की जगह पे थीटा। क्योंकि ये चौथे चतुर्थांश में होता है, चौथे में सिर्फ और सिर्फ कॉस पॉजिटिव होता है, बाकी सब निगेटिव होता है। तो साइन था तो क्या आएगा, ये निगेटिव आएगा। साइन के बाद आ गया कॉस, कॉस 270 प्लस थीटा, राशि परिवर्तन होगा साइन में जाएगा, और चौथे चतुर्थांश में होता है, चौथे में साइन सॉरी कॉस पॉजिटिव होता है तो ये क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। टेन दो सौ सत्तर प्लस थीटा चौथे चतुर्थांश में होगा, चौथे में कॉस और कॉस का उल्टा पॉजिटिव होता है, सो क्या होगा, ये माइनस में आएगा और कॉट थीटा, क्योंकि टेन बदलता है कॉट में। ये हो गए तीनों मुख्य हो गए। अब ये पक्ष वाले हो गए, विपक्ष वाले में आ जाओ। साइन का उल्टा क्या होता है बच्चा, कॉसेक होता है, 270 प्लस थीटा। कॉसेक का राशि परिवर्तन होता है तो सेक में जाता है, सेक थीटा माइनस में आएगा क्योंकि चौथा चतुर्थांश में ओनली कॉस पॉजिटिव होता है और उसका अपोजिट सेक पॉजिटिव होता है बस। सेक 270 प्लस थीटा, तो ये क्या है भाई साहब, सेक बदलेगा तो कॉस में जाता है और ये पॉजिटिव होगा क्योंकि कॉस और सेक पॉजिटिव होता है इसमें, ठीक है। अगला लास्ट कॉट 270 प्लस थीटा, ये बदलेगा टेन में जाएगा और ये भी क्या होगा, माइनस होगा। ये पूरी की पूरी कहानी थी, सभी सर्वसमिका थे। किसी को कोई डाउट है, कोई दुख है इसमें बताओ मुझे। नहीं? चलो आगे बढ़ूं, बढ़िया मस्त जबरदस्त, ठीक है। ऐसे छात्र जो सीरियसली सीखना चाहते हैं कम समय में पूरा गणित, उनके लिए संगम बैच आ रहा है 27 अक्टूबर 2024 से। इसे इग्नोर ना करें, दिवाली का महा बचत ऑफर चल रहा है इसमें। पूरे एक साल का फीस जो दो हज़ार रुपये है उसमें पंद्रह सौ रुपये का छूट मिलकर आपको सिर्फ पाँच सौ रुपये मिल रहा है। पूरा छः महीना का फीस सिर्फ तीन सौ रुपये मिल रहा है। दोनों में पूरा फुल कोर्स मिलेगा, ढंग से मिलेगा, कोई डाउट होगा डायरेक्ट हमसे पूछ सकते हो। लेकिन एक बार फिर से सुन लीजिए कि अगर आपका उद्देश्य सिर्फ बेसिक गणित सीखना है, बेसिक का मतलब सिर्फ जोड़ घटाना नहीं, जो देख रहे हो सब बेसिक है।
उसमें अलजेब्रा भी होगा, अर्थमेटिक भी होगा, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री भी होगा, सब कुछ होगा, लेकिन सिर्फ बेसिक होगा, ये मैं बार बार बोल रहा हूँ। और ये भी बेसिक ही है जो देख रहे हो। पहले तो तुम ये जानो बेसिक होता क्या है। बेसिक मतलब हर एक एग्जाम, मतलब सॉरी, हर एक जो सिलेबस के चैप्टर है ना, उनका सबका कॉन्सेप्ट निचोड़, चाहे वो आपका क्यूब क्यूबाइड हो, चाहे वो रेक्टेंगल हो, सर्कल हो, या फिर आपका गुणनखंड हो, एलसीएम एचसीएफ हो, भिन्न हो, लाभ हानि कुछ भी हो, जो भी चैप्टर तुम मैथ में जानते हो सब, स्पेशली लेवल की बात करें हाई स्कूल लेवल तक, ठीक है। तो फिलहाल इतना ही, धन्यवाद। अगर आप चाहते हो इस कोर्स को करना तो इसका स्क्रीनशॉट लेके इसी नंबर पे भेज देना। नहीं चाहते हो हमें सब्सक्राइब कर लेना, मैसेज मत करना, बिल्कुल ना करना, क्योंकि वहाँ पे फ्री नहीं होगा कुछ। और हाँ, फ्री में यूट्यूब पे डेली दे रहा हूँ, आप आओ पढ़ो आराम से प्यार से, रात नौ बजे, सुबह पाँच बजे, दोपहर दो बजे, शाम सात बजे, सुबह सात बजे, बहुत सारा टाइम है जिसमें फिक्स टाइम है परमानेंट, सुबह पाँच और रात नौ। रात नौ कभी एबसेंट नहीं होता, सुबह पाँच भी हो जाता कभी कभी।